हाड हाड है है अब पिछले क्लास में हमने देखा ररे की कि ऐसे यह इस्ट्रेट्ट लूप काम करता है यह वही प्रोग्राम है तो हमने ज्यादा समझने के चक्कर में एक पीसरा लूप भी इंट्रडूज कर दिया था तीसरा लेवल वह गया यह इसको फिला लुग हटा दे कि बीच जो बार बार और तो जो भी इसके धाएरह है यानि फूर नूप का दायरा यहां सुरू हो रहा है इस बीच जो भी है वो उसके दायरे में यह इस काम यह जो भी मैंने select किया हुआ है इस काम को repeat करेगा लूप करेगा कितनी बार करेगा एक से सुरू होगा दो और तीन तरी तो यह तोटल काम मतलब यह पूरा काम भी तीन बार होगा अब यहां देखे कि यह इसमें क्या दिया हुआ है इस लूप में क्या करने को कहा गया है इस लूप में क्या करने को कहा गया होगी यह दो बार रिपीट करना है किसे दो बार रिपीट करना है इस लूप का दाइरा यह है, यहां जो बीचीज़ है वो दो बार रिपीट होगा, यानि कि ये काम टोटल कितनी बार होगा, दो और ये तीन, इसको मल्टिप्लाइ कर दे, तो ये काम टोटल सिक्स टाइम्स होगा, क्यों? पहले एका वालू जब होगा, होगा 1, तब ये लूप चलेगा एक बार पूरा, फिर जब एका वालू हो जाएगा 2, तब ये लूप चलेगा पूरा एक बार फिर से, पूरा मतलब पूरा इटरेशन, और फिर एका वालू जब सी हो जाएगा, तब ये लूप भी पूरा काम क कि इसको इब फेस्ट रण कराएं कि देख लीजिए कि देखिए कि यह तो पूरा नहीं को डूरन कर रहा है कि इसे सेव करते हैं और इसे वापस कंपाइल कराते हैं देखिए यह वन हाई किसका लिख रहा है इसको थोड़ा सब और बहुतर कर रहते हैं रुको एक श्लाइश टी लगा करता है युदो इसे डोंट लेट साल लुक देखिए यह वन है यह वन क्यों है यह इस वज़ा से है यह हाई पहला रणने का फिर यह इस लूप को रण करा रहा है यह इतना गाप क्यों ले रहा है यह दो अबने टाइब का रिप्रेजेंटर वन टाइब वन टाइब की इन दा की बूर्ट में ताइब बटन दबाते हैं तो क्या होता है एक निश्चित दूरी लेता है आप इसे एक एक्जांपल दा समझेए लाइक छोटा यह उसमें टाइब कर देखते हैं तो यह जो यह तो यह इस नमबर ऑफ स्पेस वह एक लेंदी स्पेस वह देता है तो दो टाइब इसको एक्टव करके देखते हैं कि यहां दिख रहा है आपना कि एक वेलू वन है बने यह आउटर लूप पहली बार चला तो यह इनर लूप दो बार चला यह क्या-क्या यह नहीं होता है यही तो आपको समझना है फोर लूप नेश्टर फोर लूप जब होता है तो इच टाइम दा आउटर लूप एंटर सकेन देन इट री स्टर्ट वू से फिर वो लूपिंग करता है यह एक्स का वैलू को रिसेट करेगा और फिर यह काम करेगा और फिर पीसी पार चला तो फिर वही कर दो कहीं अंतर न प्रागी एक बार आपको प्राक्टिस करना होगा तभी आप समझ पाएंगे अब आई हम लोग समझते हैं कि क्या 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 काम कर सकते हैं बहुत सारा फाइदा है निस्टेट डूप से सबसे ज़रूरी बात तो ऐरे जब हम लोग यूज करते हैं यह आप चाहें तो दोसरा वीडियो से लिए में बीना फॉर्मूप के काम सभी से करबना मुस्किल है अब यह जैसे शिंगल डामेंशन पर अगर डामेंशन अगर डेवल का अगर अगर डैबल डैमेंजन आ रहे हैं, तो नेश्टेड फोर लूप से ही वो काम करेंगा, अगर थ्री डैमेंजन आ रहे हैं, तो हमारा नेश्टेड जो है, वो ठी लेवल में रहेगा, तब या के काम हो, तो यह भी आपको समझ में नहीं आएगे, जब आरे पढ़ेंगे, तब और अब हम लोग प्रयास करते हैं कुछ और करने का एक मैसेज जिसे एक वैलू को ही प्रिंट करा रहा है अब एक वैलू कहां प्रिंट कर रहा है वह भी देखिया एक वैलू हम लोग इस लूप के अंदर प्रिंट करा रहे है अब किस तरह से होगा कर देखे़ एक वैलू ली यह वह अंदर गया अंदर जब गया तो फिर एक लूप मिल गें अब ऑब एक्स के लिए दो बार चलो ठीक है चलते हैं किस वजह से लिखा इसका यह ये दो बार क्यों लेकर क्योंकि एकस लूप है इनार लूप ऐघ्ज दो बार करवा रहा हिंदा और इससे कांड़ू कर वा रहा है तो यह जब बाहर है दो पिर तीसरी बार हुआ अब इसी को आप ऐसे देखिए उसको तीन ही रहने दिजिए इसको दस कर देते हैं किसे दस कर दिया हमने एक्स को दस कर दिया अब देखिए आप समझ सकते हैं कि क्या हो यह क्या कर रहा है दस बार यहां से यहां तक दस बार हो रहा है पिर दूसरी बार भी जब एक फेसे भी तो हो गया तो भी वो दस बार प्रिंट के और इसे वी दस बार प्रिंट के बिए तो हो गया ये अब इसे क्या है ऐसे देखिए value of x value को of x वी उधर प्रिंट कराई है ए इधर प्रिंट होगा x उधर प्रिंट होगा देखे ध्याम से देखे 1 value of a and value of x 1 क्योंकि a तो खरवन है अंदर आया यह 1 ही है और x जो है वो तो बदल रहा है न या एक्स पहले 1 होगा फिर 2 होगा फिर 10 तक जागा देखे x का value इधर बदल रहा है 1 to 10 होगा फिर जब एक value 2 हुआ यानि कि जब यह loop में दूसरी बार एंटर किया एक value जब 2 हुआ तो फिर यह loop फिर जब पूरा चला तो फिर यह x का value 1, 2, 3, 4, 8, 10 तक चला और उसी तरह से तीसरी बार जब यह तीसरी बार आखरी लूप जब चल रहा है तो फिर से x का value 1 से शुरू हुआ और 10 तक गया देखे रहा है यह देखे x का value यानि कि इधार a पूरा वही है यहां बदल रहा है फिर a जब 2 हुआ तो फिर यह x बदल रहा है तो यह बदल रहा है अब इसी को थोड़ा और अलग अन्दाज में करके देखते हैं अब लोग a into x कर देते हैं यह बीच का message हटा दिए a into x को ने a का multiplication हो रहा है अब देखे क्या result है यह देखे क्या result आ रहा है एक value क्या है शुरू में 1 है और यह कितनी दूर तक 1 रहेगा यह अभी 10 बार जब तक x बदल रहा है तक यह 1 रहेगा x हमारा बदल रहा है 1, 2, 3, 4 तो यह क्या हो गया 1 into 1 दूसरी बार में 1 into 2 तीसरी बार में 1 into 3 एह हो रहा है फिर जब 8 2 हुआ तो फिर रहे 2 into 1 फिर 2 into 2 फिर 2 into 3 फिर 2 into 4 और इसलिए यह 2 into 2, 2 into 4, 3 into 6, 2 into 8 यह 2 का table लिख रहा है पिर जब एक value 3 हुआ तो यह 3 का table लिख रहा है आम देख रहा है यह 3 का table ही अरे यह तो table प्रिंट हो गया है येस अब अगर हमको पता हम चाहते है कि 5 तक यह 10 तक यह 50 तक table प्रिंट करें तो देखिए यहां जो नंबर लिखना लिखिए जैसे हमने लिखा मालो 18 तो अब आप देखेंगे 18 तक का table यह program प्रिंट करने लगे यह हलाकि हडबडा के देखिए पार हो रहा है मगर यह 18 तक table प्रिंट किया है देखिए यह 1 का table यहां से यह तक फिर यह 2 का table है फिर यहां से 3 का table शुरू हो गया 4 का table है 5 का, 6 का, 7 का, 8 का, 9 का, 10 का, 11 का, 12 का यह देखिए 13 का table है 15 का table है और यह 18 का टेबल है लेन आउट ओफ लूप जब इसका वैलू 19 हो तो आप अगर ऐसे इसे देखेगा तो समझ में नहीं आएगा आपको सुरू से लूप को अच्छे से समझना होगा धीरे-धीरे करके तब आपको समझना है कि अच्छा इस तरह का का हो सकता है अब इसे को द अब देखिए धीरे-धीरेवलग प्रोग्राम को मोडिफाइब कर रहे हैं प्रिंट क्या करता है वो सब एक लाइन में लिखना सुरू करता है अच्छा अले कॉंपाल करें और यह तो यह क्या किया ये वही काम कर रहा है बट ये नीचे ना करके उसी लाइन अज कर देखे एक टू का टेबल यहां पर लिख रहा है त्विडिके ट्री का टेबल लिख रहा है लिए तो इसका तरीका है से बहतर करने का तो इसे हम लोग ऐसा करते है कि स्लाइस टी डाल देते हैं स्लाइस टी यह टाब तब थोड़ा दूरी दूरी पर दिखलाएगा आपको देखिए इसको थोड़ा बहतर करने के लिए स्लाइस टी जो है उसको इधर लगा दोते हैं मैं सबसकता हूं नए लोगों के लिए थोड़ा कॉंप्लिकेटेड होगा मगर यह प्रतक्ष आपके सामने हो रहा है आप वीडियो को और रही करके उखन भी प्रैक्टिस करके आप मतलब देख सकते हैं इसलाइस टी शुरू में लगा इसले पहले टी लगा फिर वन फिर एक टी यह 1 2 3 4 लिख रहा है इसका और एक बहुतर रूप में दिखा रहा हूं को सिस्टम.ड.printl बस यह सब चीजे उन्हीं लोग को समझ भाएंगी जिनका बेसिक क्लियर है तब बेसिक जिनका क्लियर नहीं होगा यह सब समझ में दिया है मैं क्या कर रहा हूं कि इस लूप से निकलने के बाद मैं एक printl खाली रखते रहा हूं उससे क्या होगा कि नीचे की लाइन में आजागा अब देखिए असर को देखिए इसको 18 तक ना करके हम लोग कहले 3 तक ही करके देखते हैं तक ही थोड़ा हलका दिखें स्क्रीन देखिए यह 1 2 3 4 5 6 10 तक लिखा है यह क्योंकि 1 into 2 into 2 जो भी था यहां पर यह एक लाइन में लिखता चला कि फिर जैसे ही अपना काम करके नीचे आया तो आपने बोल दिया नीचे आ गया फिर अगला लूप जो सुरू होगा दो नीचे की लाइन में करसर को ले आता है कि अब एक काम करते हैं यहां पर स्लश टी लगा के देखते हैं इसका असर क्या होता है यह जो बिल्कुल सटा हुआ नंबर दिख रहा है न तो एक पी बीच में रहेगा तो क्या होगा एक टैब स्पेसर रहेगा तो वन के बाद टू सब्सेपरेंट दिखेगा टू के 1234 5678 9 10 फिर 2 का टेबल दू को कैड़ेट 2 । a power 6288 20 तक गया फिर त्री कटेबल आ रहा है तो इस देख रहाएँ अब तू का टेबल है यह थी का टेबल आगर इसे हम 10 तक करते हैं तेके 10 तक का टेबल आ जागा अरुँ है आई यह वंक टेबल और यह ट्री क्या टेबल है यह पूर का टेबल है मग्रणा पूब GORE यह भी करना चाहिए ये भी यह टू-फोर-ई- तू-क-टे इए इस जही यह फोर क्या टेबल है इस बार यह सुव विवस्थित तरीके से तो इस तरह से वन्टू टेन का टेबल हमने प्रिंट करा लिया इसके मदद से इसको और बहतर आपको कराना है तो आप इसे करा सकते हैं इसको थोड़ा कम करते हैं इसको करते हैं थ्री तक ही करते हैं जैसे आप अगर लिखना चाहें अब यहां देखे मैंने प्रिंट एले न लगा जाया है क्यों लगाया अब यह पॉट कूर्ट कुल देकर सोई आए अब देखे मैंने क्या लिखा अ यानि वह एक का वैल्यू लिखेगा यह को डिखेंगा यह कोटिशन के अमांद के इंदर X मैंने लिखा है यह एकसर क्या रोल होगा सब्सक्राइब इकवालव में प्लस न लिए भेस्ट होगा प्लस होगा अब देखें क्या लगई भी कहां पर रहा है बी नहीं है एकस भी तो कुछ है ही नहीं तरह से तरह से आरह है कैसे आ रहा है यह 111 जो लिख रहा है यह एक का बदल पर लेगा जब यह दूसरा राउंड में जाए तब मैं यह बदले का मगर इनर लूप एक्स बार बर बदल रहा है तो यह बार बर बदल रहा है इसलिए x का value 1-2-3-4 repeat हो रहा है और यहाँ क्या है यह इन 2x का value है भही जब एक आ value 2 हुआ तो x का value 1-2-3 यह तो 2-2 जा 4-2 तक क्यों जहां से हो रहा है तो इस तरह से इस तरह से अब table print करा सकते हैं इस तरह से और कई सारी चीजे हैं जो हम लोग नेश्टेड लूप की मिनद से कर सकते हैं और नेश्टेड लूप को समझने का सही तरीका क्या है प्रैक्टिस एंड प्रैक्टिस एट आप लोगों को अगर तो उसके लिए आप देखिए कि जावा टॉपिक वाइज नाम का एक प्ले लिस्ट जो है उसमें एक खास वीडियो डाला हुआ है डिफरेंस बिट्वीन प्रिंट और प्रिंट अलेन फंक्शन ठीक है इसे देखिएगा तो आप समझ जाएंगे कि प्रिंट और प्रिंट ने टिक है अपर हम लिखते हैं प्रिंट नींचे है यह क्या रेगा यह क्या करेगा आये ने पर समझते यह क्या करेगा कि देखें कि यह पहले- एक से-दस तक उसी लाइन में प्रिंट तेखा हुए ना उसी hidden memory-sa delt वो नीचे आ गया नीचे आ तो फिर राउंड टू गया एक राउंड टू गया तो फिर वो नीचे की लाइन में इसको दसiau किया और फिर यह जब खतम होगा तो फिर प्रिंट एलेंड है तो प्रिंट एलेंड करसर को नीचे लेते आया और फिर पीसरी राउड में हम नहीं है इसे कि तो अगर हम इसे 10 की जगा 20 लिख देंगे तो आपको पता है क्या होगा कि उसी लाइन में जहां 10 तो इसमें नया क्या है यह अब सुरू होगा देखे इसे 10 के जगा हम लोग तीन के जगा 10 कर देते हैं अब देखे तो यह तीन बार कर रहा था अब यह दस बार कर रहा है और इधर बीस अड़रेट से अब यहां पर हम 20 जो लिख रहे है 20 यहां पर 29 लिख देते यह आ नहीं सिर्फ 2 लिखे देते नहीं तो का होगा आप देखिये हलां कि अपने प्रिक्ट करना चाहिए कि क्या होगा हुए कि तो क्या होगा है दोज़ा डरेट सेंबल आएगा दस बार अगर हम यहाँ पर कोई वैरियेबल डाले यह बार्टा रहे अब देखिए क्या कबाल करता है एक पैटर्न प्रिंट कर रहा है ठीक है यह ऐसे ट्राइंगुलर प्रैटर्न क्यों प्रेंट प्रेंट किया उसको समझी है इनर लूप सुरू में कितना बार चला है एक वैलू क्या है सुरू में वन है तो यह x is equal to x1 प्लस एक ही बार यह चल रहा है ठीक है यह लूप एक ही तो इसलिए एक बार प्रेंट हुआ दूसरी राउंड में जब ए गया यह का वैले टू था तो यह x is equal to यह क्या बन जाएगा x is less than equal to 2 यानि कि इनर लूप दो बार चलेगा इसलिए दो बार एड़रेट में तीसरी बार जब यह गया तो इनर लूप फिर तीन बार चलेगा इसलिए तीन बार किया चौथी बार में चार बार और उस तरह पांच छे साथ आज दसवी बार में दस और इस चक्कर में क्या हूआ कि यह पैटर्न बन गया तो इस तरह से आप पैटर्न बनाने का भी प्रोग्राम आप वह कर सकते हो बना सकते हो ठीक है तो यह कि बहुत कुछ इसमें संभाव है जाओ तो अगर हम उल्टा लूप लगा है और ए इस इक्वल टू टैन कर दे और ए इस ग्रेटर देन इक्वल टू वन कर दे तो क्या होगा वह देखो तो उल्टा लूप जब चलाएंगे तो यह माइनस माइनस होना चाहिए कि देखिए इस सुरू में कावल दस था तो यह दस बार इसको प्रिंट किया फिर सेकेंड रौंड में यह माइनस हो गया नाइन हो गया एट हो गया तो इस तरह से उल्टा पैटर्न प्रिंट किया है और इस तरह से आप दिमाग लगा के तरह तरह का प्रिंट करने का भी प्रोग्राम बना सकते हैं नेश्टेड लूप की बना या दूसरे सब्दों में नेश्टेड लूप से डबल डामेंशन आरे में जो फाइदा हमको मिलना हो तो मिलता ही है प्रोग्राम बनाने की बात हो तो बिना नेश्टेड लूप के संभव नहीं है तो आप अलग-अलग तरीके से पैटन बनाई तो इससे हो जाएगा उमीद करते हैं चीज़े समझ में आ रही होगी अल्याथ यह अप्लोडेड है रिकॉर्डेड है आप इसे भार-बार भार भी देख सकते हैं थैंक यू